हेलो बच्चों, स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों, कक्षा ग्यारहवीं का जो पेपर होने वाला है उसके लिए हम महत्वपूर्ण क्वेश्चन से लेकर आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, इन क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। आपका जी जो भी जितने भी क्वेश्चन बता रहा हूँ, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम से बाहर नहीं जाने वाला है। संपूर्ण सॉल्यूशन के साथ इस वीडियो को देख बताने वाले हैं। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले बच्चों आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करना है और यहाँ पर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा फटाफट से। जितने भी क्वेश्चन बता रहा हूँ बच्चों, जितने भी यहाँ पर क्वेश्चन बता रहा हूँ, आपके हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर ऑब्जेक्टिव से स्टार्ट करूँगा, फटाफट से मैं आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताऊँगा। इसके बाद जो आपके क्वेश्चन आने वाले हैं वो क्वेश्चन बताऊंगा। जी हाँ, एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा, बस आप इस वीडियो को अंत तक देखेंगे। जितने भी छात्र इस वीडियो को अंत तक देखेंगे, सेट ए यानी कि सेट ए आपका सत्तर अंक का आने वाला है, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है। बस अंत तक इस वीडियो को देखिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बच्चों सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है और चैनल को लाइक भी कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन। यहाँ पर सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से शुरू करेंगे। देखिएगा, सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है कि पृथ्वी पर सबसे अधिक प्रकाश संश्लेषण होता है। पृथ्वी पर सबसे अधिक प्रकाश संश्लेषण किसके द्वारा होता है? शैवालों द्वारा, कवकों द्वारा, मरुस्थलीय पौधों द्वारा या फिर मरुस्थलीय पौधों द्वारा, स्थलीय या फिर मरुस्थलीय, ये दोनों दिए गए हैं। इसकी पीडीएफ, सॉल्यूशन की पीडीएफ मैं अभी बताऊंगा आपको, तो वीडियो में थोड़ा बने रहिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे बड़ी कोशिका होती है मुर्गे की अंडे की, शुतुरमुर्ग का अंडा, तंत्रिका कोशिका या फिर माइकोप्लाज्मा। तो बच्चों इस क्वेश्चन को भी याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, पादप जगत का उभयचर कहा जाता है, किसको कहा जाता है? ब्रायोफाइटा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ब्रायोफाइटा। बच्चों पीडीएफ के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आप अंत तक इस वीडियो को देखते हैं तो गारंटी है हंड्रेड परसेंट आपके पचहत्तर में पचहत्तर अंक आने वाले हैं। एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाने वाला है। सभी क्वेश्चन इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है कि वायरस मुख्यतः बने होते हैं प्रोटीन के, न्यूक्लिक अम्ल के, न्यूक्लियोप्रोटीन के या फिर जल के। तो इस क्वेश्चन को भी अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, टेरिडोफाइटा का सदस्य है, टेरिडोफाइटा का सदस्य है सिलेजेनेला, इक्विसिटम, लाइकोपोडियम या फिर सभी। तो बच्चों इस तरीके से इस क्वेश्चन को भी देख लीजिएगा। लास्ट में बताने वाला हूं कि पीडीएफ कैसे मिलेगी। अगर टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा और चैनल को बच्चों सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ऐसी वीडियो आने वाली है और आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी, इसके लिए नोटिफिकेशन बटन को भी दबाएँ, ठीक है। देखिएगा सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि केल्विन चक्र का प्रथम उत्पाद है, तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री फॉस्फोग्लिसरिक अम्ल। तो इस तरीके से इसको भी याद कर लीजिएगा।
अब बढ़ते हैं नेक्स्ट, वहाँ पर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा याद करना है देखिएगा, फटाफट से मैं आपको बता रहा हूँ, थोड़ा सा इंतजार करिएगा, ठीक है। यहाँ पर अभी और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए गए हैं, तो मैं मात्र आपको 10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे रहा हूँ, इनमें से आपको देखने को मिल जाएगा। तो बस थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखें, थोड़ा सब्र रखें, वीडियो को अंत तक देखें बस। वाटसन एवं क्रिक के अनुसार डीएनए की एक चक्र में कितने न्यूक्लो न्यूक्लियोटाइड्स हो पाए जाते हैं? 10, 11, 12, 13। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को देख लीजिएगा। अगला है प्रोटीन निर्माण में संबंधित कोशिका अंगक है, तो प्रोटीन निर्माण में आपका राइबोसोम है। क्या है बच्चों? राइबोसोम है। अगला क्वेश्चन है न्यूक्लियोट्स न्यूक्लियोइड्स मुख्यतः बने होते हैं, तो किसके बने होते हैं? प्यूरिन, शर्करा तथा फॉस्फेट के, या फिर प्यूरिन, पायरिमिडिन तथा फॉस्फेट के, या फिर यहाँ पर पायरिमिडिन, शर्करा तथा फॉस्फेट के, या फिर प्यूरिन। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को याद करिएगा बच्चों। जितने भी क्वेश्चन बता रहा हूँ एक भी क्वेश्चन छोड़कर मत आइएगा, एक भी क्वेश्चन अभी आपको छोड़ा नहीं है, सभी याद करना है, ठीक है, जितने क्वेश्चन बता रहा हूँ। अगला क्वेश्चन है कोशिका की आत्महत्या की थैली किस अंग को कहा जाता है? लाइसोसोम, सेंट्रोसोम, राइबोसोम या केंद्रक। तो बच्चों लाइसोसोम इसका राइट आंसर हो जाएगा। बच्चों क्या हो जाएगा? लाइसोसोम इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व हीमोग्लोबिन में होता है? निम्नलिखित में से कौन सा तत्व हीमोग्लोबिन में होता है? F E, M G, C A या फिर सी यू. तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, मात्र हमने आपको 9 से 10 ही बताए हैं, 10 को याद करके जाइएगा, 5 नंबर पक्के हो जाएंगे, ठीक है, 5 नंबर पक्के हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन तनाव हार्मोन कहलाता है? ऑक्सीजन, साइटोकाइनिन, एब्सिक अम्ल या फिर जिब्रेलिन। तो एब्सिक अम्ल इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों, एब्सिक अम्ल इसका लीजिएगा। अब रिक्त स्थान की बात करें कि रिक्त स्थान में आपको कौन कौन से याद करना है, तो बच्चों यहाँ पर देखिएगा रिक्त स्थान में आप लोगों के लिए फर्स्ट क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन याद करिएगा बच्चों, यहाँ पर पॉलिप तथा मेड्यूसा अवस्थाएं खाली स्थान संघ की विशेषता हैं। तो किस संघ की विशेषता है, इस क्वेश्चन को देखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि सी चक्र को नाम से जाना जाता है, तो सी चक्र को किस नाम से जाना जाता है बच्चों, इस क्वेश्चन को अच्छी तरीके से देखकर जाइएगा। अगला क्वेश्चन है कि जल संवहन तंत्र संघ खाली स्थान की विशेषता है। बच्चों सॉल्यूशन की पीडीएफ भी मिल जाएगी, थोड़ा सा सब्र करिएगा, इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, जितने क्वेश्चन बता रहा हूँ एक बार देख लीजिएगा, सभी के पीडीएफ मिल जाएगी, तो बस थोड़ा सा इंतजार करिएगा, ठीक है। तो देखिए क्रॉस रचना खाली स्थान पौधों में पाई जाती है, इस क्वेश्चन को देख लीजिएगा। सबसे ऊंचा एनजी एनजी स्पर्म खाली स्थान है, तो बच्चों इसको भी आप देखकर जाइएगा, ठीक है।
अगला है कि विश्व में विश्व में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला एंजाइम है, तो देखिएगा कौन सा एंजाइम है ये देख लीजिएगा। अर्धसूत्री विभाजन में एक पैतृक कोशिका से खाली स्थान संतति कोशिका में बनती है, तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को भी देखकर जाइएगा। अगला है कि राइबुलोज पंद्रह फास्फेट में खाली स्थान में परमाणु कार्बन परमाणु होते हैं, तो बच्चों इस क्वेश्चन को देख के जाइएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता हूं आपको यही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। बस शर्त है कि आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। साथ में आपको यहाँ पर पीडीएफ भी हम प्रोवाइड कराएंगे, वो हम आपको वीडियो के अंत में बताएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कोशिका का ऊर्जा गृह किसको कहा जाता है? कोशिका का ऊर्जा गृह किसको कहा जाता है? तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को भी देख लीजिएगा। अगला है कि प्रोटीन के श्वसन गुणांक का मान है, प्रोटीन के श्वसन गुणांक का मान क्या है? तो इस क्वेश्चन को देखिएगा। अगला क्वेश्चन है सीमा कारक सिद्धांत वैज्ञानिक ने खाली स्थान प्रस्तुत किए थे, तो बच्चों इस क्वेश्चन को भी देखकर जाइएगा, ये भी क्वेश्चन नहीं छोड़िएगा। अगला क्वेश्चन है आपका ऑक्सी श्वसन में एक ग्लूकोज के अणु से कुल खाली स्थान एटीपी ऊर्जा प्राप्त होती है, तो बच्चों इस क्वेश्चन को देखकर जाइएगा। अगला क्वेश्चन है और आपका लास्ट क्वेश्चन है रिक्त स्थान का, तो आपका ये इनमें पांच रिक्त स्थान आने वाले हैं, तो इसमें से आ जाएंगे आपके। विश्व में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला एंजाइम खाली स्थान है, तो कौन सा है ये आपको बताना है। अब सतत सतत देख लेते हैं बच्चों फटाफट से कि ग्लाई ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया में ग्लूकोज अंत में सुक्रोज में परिवर्तित होता है, तो इस तरीके से ये क्वेश्चन है। अगला है शैवालों में पाए जाने वाले वर्णक का नाम क्लोरोफिल है, तो बच्चों इस क्वेश्चन को देखिएगा, सत्य है या असत्य है फिर, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट के श्वसन गुणांक का मान के एक होता है, तो इस क्वेश्चन को देख के जाइएगा बच्चों, ठीक है। मनुष्य के हृदय में चार कोष्ठ होते हैं, ये सत्य है या असत्य फिर आपको देखना है, सत्य है या फिर असत्य है। देखिए मैं अभी आपको सिर्फ क्वेश्चन बता रहा हूँ, सॉल्यूशन की पीडीएफ मिल जाएगी, थोड़ा सा सब्र रखें, जो भी बच्चे सब्र रखेंगे वीडियो को अंत तक देखेंगे तो आपको सही तरीके से पीडीएफ मिल जाएगी, वो मैं आपको वीडियो के अंत में बताने वाला हूँ। फेफड़ों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई तंत्रिका कोशिका है, तो बच्चों इसको कर लीजिएगा। अगला है मास्ट कोशिकाएं विशिष्ट संयोजित ऊतक पाई जाती हैं, तो इस तरीके से बच्चों इस क्वेश्चन को भी आप कर लीजिएगा। मछलियों में श्वसन फेफड़ों के द्वारा होता है, तो इस क्वेश्चन को देखकर जाइएगा। एक म, एक बीजपत्री मूल में संवहन बंडल की संख्या छः से अधिक है, इस क्वेश्चन को देख के जाइएगा। कंड के ऊपर नमूना संरचना एपिग्लोटिस कहलाती है। और लास्ट क्वेश्चन है आपका घेंघा रोग आयोडीन की कमी से होती है, सत्य सत्य आपके हो चुके हैं। बच्चों देखिएगा आप अपनी तैयारी तो कर ही रहे हैं, एक बार आपको क्या करना है, इन क्वेश्चन को पढ़ के जाना है, इन क्वेश्चन को पढ़ के जाइएगा तो आप लोग अच्छे अंक ला पाएंगे, ठीक है। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो बच्चों लाइक कर दीजिएगा, लाइक में कंजूसी करते हो आप लोग, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा बच्चों। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। जैसे ही आपके एग्जाम वगैरह होते हैं हम उनके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको लगातार प्रोवाइड कराते रहते हैं, तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा।
ठीक है, लास्ट है आपका ग्यारहवां क्वेश्चन है, वो आपका सत्य सत्य में था, एक स्वस्थ मनुष्य के प्रति मिनट कितने होती है, सोलह से बीस बार श्वसन होता है या नहीं, ये आपको बताना था। ठीक है, चलिए अब एक वाक्य में उत्तर देख लेते हैं फटाफट से, ताकि आप लोग अच्छे अंक ला पाएँ। हम आपकी मदद कर रहे हैं, तो बस आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। जीवाणु शब्द का सबसे पहले प्रयोग किस वैज्ञानिक द्वारा किया गया था? तो देखिए एंटनी वॉन ल्यूवेनहोक नामक वैज्ञानिक थे, उन्होंने क्या किया था कि जीवाणु शब्द का प्रयोग किया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें कि प्रत्येक मानव वृक्क में लगभग कितने नेफ्रॉन पाए जाते हैं, बच्चों इसको कर लीजिएगा। अगला है शैवालों में पाए जाने वाले वर्णक का नाम क्या है? देखिए शैवालों में पाए जाने वाले वर्णक का नाम आपका क्लोरोफिल है। क्या है बच्चों? क्लोरोफिल है। अगला है कि मूत्र में ग्लूकोज की उपस्थिति किस रोग दर्शाती है? देखिए इस क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा। देखिए मनुष्य में कितने कोष्ठ होते हैं? तो चार होते हैं, ये सभी को पता है, अभी सत्य सत्य में भी आया था, कई बार पूछा गया है, तो ये तो आने वाला है क्वेश्चन आपका। अगला है कि बॉमेन संपुट कहाँ पे उपस्थित होता है? जो बॉमेन संपुट होता है वो कहाँ पर उपस्थित होता है, ये पूछा गया है। तो चलिए ये भी देख लीजिएगा। एक बीज पत्री मूल में सम्मान बंडल की संख्या कहलाती है, तो क्या कहलाती है? छह से अधिक होती है वो, ठीक है, ये सभी को पता होगा। घेंघा रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो आयोडीन की कमी के कारण होता है। किसकी कमी के कारण होता है? आयोडीन की कमी के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया है कि रक्त में ग्लूकोज को ग्लूकोज को एकत्रित होना क्या कहलाता है? तो ग्लूकोज को एकत्रित होना क्या कहलाता है, ये क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला है कि मास्ट कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं? तो ये विशिष्ट संयोजित ऊतक होती हैं, ठीक है। और हमारा क्वेश्चन है कि हरित लवक किन कोशिकाओं में उपस्थित होते हैं? तो ये आपकी सुकेंद्रित पादप कोशिकाओं में, शैवालीय कोशिकाओं में पाए जाते हैं बच्चों। और आपको यहाँ पर पेरी पेरिकार्डियल द्रव का कार्य लिखना है। तो इस तरीके से ये आपके हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सभी बता दिए हैं, एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ से बाहर नहीं जाने वाला है। आप बिल्कुल आप टेंशन छोड़ दीजिएगा, बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अब बात करते हैं कि सर हमें क्वेश्चन बता दीजिए, क्वेश्चन कौन कौन से याद करना है। बिल्कुल हम आपको क्वेश्चन भी बता देते हैं, यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन कौन कौन से याद करना है बच्चों। यहाँ पर देखिएगा पहला क्वेश्चन याद करना है आपको, यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से क्वेश्चन से आप लोग याद करेंगे वही आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिएगा पहला क्वेश्चन से देखिएगा, पहला क्वेश्चन बच्चों याद करके जाइएगा, पादप जनपद पादप कोशिका व जंतु कोशिका में कोई तीन अंतर। बच्चों ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी इंपॉर्टेंस को समझिए, इस क्वेश्चन को याद करिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आवर्त बीजीय पौधों के लक्षण, दो लक्षण बताना है आपको, यानी कि ये दो अंक में आ जाएगा आपका, तो अगर तीन पूछे तो तीन भी लिख लीजिएगा, ठीक है, याद करके जाइएगा तीन। अगला क्वेश्चन है कोशिका की परिभाषा लिखिए। कोशिका की परिभाषा लिखिए, बिल्कुल सरल क्वेश्चन है बच्चों, हर कोई कर देता है, इस क्वेश्चन को अपने याद भी किया होगा। अगला क्वेश्चन है अनावर्तीय बीजीय पौधों के दो लक्षण। अनावर्तीय बीजीय पौधों के दो लक्षण, तो ये भी अधिकतर बच्चे कर लेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि डीएनए और आरएनए में कोई दो अंतर लिखना है। डीएनए और आरएनए में कोई दो अंतर, तो बच्चों दो अंतर आप लिख लीजिएगा, ठीक है। ये इस क्वेश्चन को तैयार करिएगा। अगला क्वेश्चन है शैवालों के दो प्रमुख लक्षण क्या हैं। शैवालों के दो प्रमुख लक्षण क्या हैं, तो बच्चों इस क्वेश्चन को भी तैयार करके जाइएगा। अगला क्वेश्चन है किन्हीं दो प्रकाश संश्लेषी वर्णकों के नाम लिखना है, तो ये बच्चों इस क्वेश्चन को याद करके जाइएगा, ठीक है। अगला है कि ऑक्सी श्वसन को स्पष्ट कीजिए, ऑक्सी श्वसन को स्पष्ट कीजिए, तो इस क्वेश्चन को भी याद करके जाइएगा। अगला क्वेश्चन है कि केंद्रक के दो कार्य लिखना है, तो बच्चों केंद्रक के दो कार्य यहाँ पर आप तीन याद करके जाइएगा। अगर दो अंक का पूछे दो अंक में कर दीजिएगा, तीन अंक का पूछे तो तीन अंक में कर दीजिएगा, लेकिन याद करके जाइएगा, ये भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं चाहिए, ठीक है। लसिका के दो कार्य, तो इसको याद कर लीजिएगा। अंतःश्वसन एवं निश्वसन में कोई तीन अंतर लिखना है, तीन अंतर लिखना है, तो बच्चों इस तरीके से इसमें तीन, इनके तीन अंक आ सकता है ये आपका। अगला है आपका कि उत्तल दर्पण के दो अनुप्रयोग लिखना है, और देखिएगा यहाँ पर जो अथवा लिखा है अथवा नहीं मानिएगा इसको, आपको क्या करना है, इसको भी याद करना है, नेफ्रॉन की संरचना का नामांकित चित्र बनाना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिएगा, यहाँ पर दिया गया है जालम व फ्लोएन के दो कार्य लिखना है, और इसका अथवा में दिया है ग्लाई ग्लाइकोलाइसिस व क्रेब चक्र में कोई तीन अंतर लिखना है। ये अथवा आप छोड़ दीजिएगा क्योंकि अथवा आपको कोई मतलब नहीं है, आपको ये भी क्वेश्चन याद करना है और इसके ऊपर वाला भी क्वेश्चन याद करना है, क्योंकि हम अभी मॉडल क्वेश्चन पेपर बता रहे हैं, as it is question paper तो है नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको करना होगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर ग्लाइकोसिस व क्रेब चक्र में कोई चार अंतर आपको याद करना है। क्वेश्चन नंबर देखिए, ये सीरियल नहीं है तो ये ऊपर नीचे हो रहे हैं। जीवों में कार्बोहाइड्रेट के चार प्रमुख कार्य लिखना है, तो चार कार्य लिख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है प्रोटीन के महत्व एवं उपयोगिता का वर्णन कीजिएगा। चलिए ये भी याद कर लीजिएगा। रक्त के दो कार्य बच्चों ये अथवा नहीं है, ये भी याद करना है। खुले व बंद परिसंरक्षण परिसंरक्षण में तंत्र में कोई तीन अंतर लिखना है, तो बच्चों इस क्वेश्चन को याद करिएगा, ठीक है। जितने क्वेश्चन बता रहा हूँ एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, अथवा के भी याद करना है बच्चों, अथवा के भी याद करना है आप लोगों को। सहजीवता से आपका समझते हैं, इस अथवा को हटाओ, ये भी याद करो आप लोग। प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशीय अप्रकाशीय में कोई तीन अंतर, ठीक है। तो चलिए इस तरीके से आपको क्वेश्चंस बता दिए हैं हमने, ठीक है। चलिए इन क्वेश्चनों को तैयार करिएगा। फिर से आप सभी से एक रिक्वेस्ट है आप सभी से कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। और यहाँ पर और क्वेश्चंस बचे हैं, बचे हैं आपकी, देख लेते हैं कौन सा बचा है, देखिएगा। ये आपको पादप कोशिका जंतु कोशिका में अंतर याद करना है, ये और अथवा में नहीं है। ये है आपको यूरी यूटेलिक जंतुओं की परिभाषा। तो इस तरीके से इन क्वेश्चनों को याद करके जाइएगा बच्चों, ये भी क्वेश्चन नहीं फंसने एक भी क्वेश्चन आपका छूटने वाला नहीं है, ठीक है। और ये हमने पिछली वीडियो में आपकी और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे वो हमने बताई दिए थे, तो इससे बार आपका पेपर जाने वाला है नहीं। ये आपका पिछले साल का पेपर हमने आपको पहले ही बता दिया है, ठीक है। इससे काफ़ी क्वेश्चंस आपके बनते हैं। अब आपको डाउट है सर हम इसकी पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड करेंगे, आपने यहाँ तक तो बता दिया, बोला था कि लास्ट में बताएंगे। तो सबसे पहले आपको बच्चों क्या करना है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है। टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिली जाएगी, ठीक है, वहाँ से आकर आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। और इसके बाद क्या करना है, यहाँ पर देखिएगा मैं आपको बता रहा हूँ, आपको कुछ नहीं करना है। आप गूगल चलाते हैं, यानी कि आप आपके पास स्मार्टफोन होगा, स्मार्टफोन होगा, आप गूगल चलाते हैं, इस तरीके से चलाते होंगे आप। गूगल पर सर्च करिएगा क्लास 11th बायोलॉजी त्रैमासिक पेपर 2023 और लास्ट में SK TEACH दे, SK TEACH जरूर लिखिएगा और उस पर आपको सर्च पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च पर क्लिक करते हैं तो बच्चों आपको क्या करना है, देखिएगा यहाँ पर आपको इस वाले लिंक पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस वाले लिंक पर क्लिक करते हैं तो आपको क्या करना है, एक बार और इस पर टैप करना है, SK TEACH दिख रहा है, इस पर क्लिक करिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर थ्री डॉट पर आइएगा। थ्री डॉट पर आने के बाद आपको Trimasik Paper 2023-24 लिखा है, इस पर क्लिक करिए, ये आगे दिख रहा है, इस पर क्लिक करिए तो और सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको इलेवेंथ वाले पर क्लिक करना है। इलेवेंथ वाले पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखने को मिलेगा आपका, देखिएगा यहाँ पर ये, इसमें नीचे आओगे तो जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं उन्हें अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी टेलीग्राम पर, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। और कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन वगैरह या कुछ इम्पोर्टेंट आपको कुछ सूचना पूछनी है तो टेलीग्राम पर मुझे फॉलो करें, टेलीग्राम सॉरी Instagram पर, Instagram पर मुझे फॉलो करें। Instagram की लिंक भी आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो वहाँ पर भी जाइए। कुछ भी अगर क्वेश्चन वगैरह पूछना है तो Instagram की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही चैनल SK TEACH channel पर। कक्षा ग्यारहवीं जीव विज्ञान का जो पेपर होने वाला है तो Set A question paper लेकर आ चुके हैं। इस क्वेश्चन पेपर को करोगे तो यहाँ पर आप सत्तर में सत्तर अंक लाओगे, बिल्कुल एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा। ये आपके लिए इतना इम्पोर्टेंट मॉडल क्वेश्चन पेपर है, अगर आप इसको करते हो तो आपका जो सत्तर अंक का आने वाला है तो अच्छी तरीके से आप तैयारी करोगे तो सत्तर में सत्तर अंक आएंगे। जैसे कि हमने आपको हिंदी के विषय में जो क्वेश्चन बताए थे वही आपको देखने को मिले थे, और जैसे आपको इंग्लिश में भी बताए थे वही क्वेश्चन देखने को मिले थे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम Set A का संपूर्ण सॉल्यूशन लेकर आ चुके हैं। संपूर्ण सॉल्यूशन के साथ हम आपको साथ में इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। पीडीएफ कहाँ से और कैसे डाउनलोड करना है इस वीडियो के अंत में पता चलेगा। इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा। और अभी तक अगर इस वीडियो को आप लोगों ने यहाँ पर शेयर नहीं किया है तो सबसे पहले शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। क्योंकि देखिए यहाँ पर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल फ्री होता है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चंस जो आपको याद करना है, ठीक है, कौन-कौन से क्वेश्चंस याद करना है। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा और लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर लीजिएगा, ठीक है। देखिएगा यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन से बताने वाला हूँ जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो इन क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से तैयार करके जाइएगा और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर आप जो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो सारे हम बताते रहते हैं। तो सबसे पहले डिस्क्रिप्शन दी गई लिंक है, एक बार टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना इस वीडियो के जैसी खत्म होगी उसके बाद, ठीक है। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चंस। देखिए यहाँ पर मैं आपको कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बता देता हूँ ताकि आपको क्या करें तब तक आप तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला है कि निम्नलिखित में से जीवाणु जनित रोग है, हैजा है या फिर टाइफाइड है या फिर गानेरिया है, फिर उपरोक्त में से सभी में से क्या हो जाएगा ये आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन बात करें, अगले क्वेश्चन की तरफ यहाँ पर अगला क्वेश्चन हमारा दिया गया है कि यहाँ पर कि हरे शैवालों में संचित भोजन होता है। तो हरे शैवालों में संचित भोजन कैसा होता है, स्टार्च होता है या फिर मैनीटॉल होता है या फिर सेल्यूलोज होता है या फिर फ्लोरोडियन स्टार्च होता है। तो जाइलम के भाग यहाँ पर पूछा गया तो वो भी देख लेते हैं, जाइलम के भाग कौन कौन से। तो आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं वाहिनिका, वाहिका, पैरानाइका, सभी। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर चार आपको याद करना है, गुणसूत्रों में अभिरंजन के लिए सबसे अधिक कौन सा उपयुक्त रंग है। अभी मैं आपको क्वेश्चंस भी बताऊंगा तो आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, ठीक है। वीडियो में अंत तक बने रहेंगे तो आप लोगों के लिए फ़ायदा रहेगा, क्योंकि जितने क्वेश्चंस बताऊंगा वही क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिएगा अब देखिए अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर दिया गया है कि गुणसूत्र में अभिरंजन के लिए सबसे अधिक कौन सा रंग उपयुक्त होता है। तो क्षारकीय फुक्सिन होता है या फिर सैफ्रिनिन होता है या फिर मैथिलीन ब्लू होता है या फिर एसीटोकार्मिन होता है। तो इस तरीके से इसको देख लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन हमारा दिया गया है, यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच है कि संघ एनेलिडा के प्राणियों में उत्सर्जन किस रचना द्वारा होता है। अगर वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है और अपने दोस्तों में इस, इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच था, ये हमने देख लिया है, आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं पैरोपीडिया द्वारा, नेफ्रीडिया द्वारा, सीटी द्वारा या फिर क्लाइटेलम द्वारा। चलिएगा अगला क्वेश्चन है कि एटीपी की, की खोज किसने की थी। तो एटीपी की खोज किसने की थी ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिएगा आपके काल लेमो लेमोन हो जाएगा, और वोमेन हो जाएगा, लिपमैन हो जाएगा या ब्लैकमैन हो जाएगा। देखिएगा इसकी संपूर्ण सॉल्यूशन की पीडीएफ, संपूर्ण सॉल्यूशन की पीडीएफ, जी हाँ, संपूर्ण सॉल्यूशन की पीडीएफ आपको मिलेगी। संपूर्ण हल के साथ इसकी पीडीएफ भी आपको देखने को मिलेगी, वो मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा। ठीक है, वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा अगर इसकी सॉल्यूशन की पीडीएफ चाहिए। ठीक है, अभी मैं आपको क्वेश्चन से बता रहा हूँ, very very most IMP question हैं, एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम से बाहर नहीं जाएगा, हंड्रेड परसेंट आपकी यही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। बस शर्त है कि इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, अंत तक देखो को देखोगे तभी आप लोगों के लिए बेनिफिट रहेगा। ठीक है, चलिएगा अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, मेढक किस वर्ग से संबंधित है? तो बच्चों मेढक किस वर्ग से संबंधित है? एम्फीबिया से है या फिर रेप्टिलिया से है या फिर मैमोलिया से या फिर एवी से? तो किससे है ये यहाँ पर पूछा गया था। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे रिक्त स्थान दिए गए हैं। ठीक है, रिक्त स्थान देख लेते हैं कि सबसे पहला जीवाणुओं में राइबोसोम्स खाली स्थान प्रकार के होते हैं, तो कैसे कितने प्रकार के होते हैं ये पूछा गया। ठीक है, अगला है स्टार्च खाली स्थान का बहुलक है, स्टार्च खाली स्थान का बहुलक है ये पूछा गया है, तो ये भी देख लीजिएगा, स्टार्च खाली स्थान का बहुलक है। ठीक है, अगला है यहाँ पर खाली स्थान, खाली स्थान को पौधों और जंतुओं के बीच की संयोजी कड़ी कहा जाता है, तो किसको कहा जाता है यहाँ पर इस क्वेश्चन को याद करिएगा। अगला क्वेश्चन है कि शैवालों की कोशिका भित्ति खाली स्थान में पाई जाती है, तो बच्चों इस क्वेश्चन को भी याद करके जाइएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर आप लोग देखिएगा कि क्वेश्चन में पूछा गया है कि जीव संदीप्त संघ खाली स्थान की मुख्य विशेषता है, तो इस क्वेश्चन को भी करिएगा। अगला क्वेश्चन है एक बीज पत्री मूल खाली स्थान में प्रकार के संवहन बंडल पाए जाते हैं, तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को करिएगा। देखिए जितने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बता रहा हूँ एक भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है। नेक्स्ट हमारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सबसे बड़ी कोशिका होती है, तो किसकी होती है? मुर्गी की होती है, शुतुरमुर्ग के अंडा की होती है, या फिर तंत्रिका कोशिका की होती है, या फिर माइकोप्लाज्मा की होती है। तो इस क्वेश्चन को भी अच्छी तरीके से याद कर कर जाइएगा। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सी चक्र, सी चक्र का स्थान का नाम है, तो सी चक्र के नाम के स्थान का क्या है, तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को याद करके जाइए, हंड्रेड परसेंट आने वाला क्वेश्चन है। ठीक है, अब बात करते हैं कि आपको क्वेश्चंस जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और हैं यानी कि याद करना है, तो यहाँ पर देख लीजिएगा, मैं आपको बता रहा हूँ इस तरीके से आपको याद करना है। यहाँ पर एक सेकंड रुकिएगा, देखिएगा जो क्वेश्चंस आपको याद करना है बच्चों, वो सबसे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिएगा यहाँ पर आप लोगों को कौन कौन से क्वेश्चन याद करना है एक बार वो देख लीजिएगा कि देखिएगा यही क्वेश्चन से आप याद करके जाइएगा। पहला क्वेश्चन है कि पादप जंतु, पादप जंतु, पादप कोशिका व जंतु कोशिका में कोई तीन अंतर आपको लिखना है, तो इस क्वेश्चन को याद करिएगा। आवर्ती बीजीय पौधों के दो लक्षण आपको बताना है, तो इस क्वेश्चन को भी याद करिएगा। कोशिका की परिभाषा ये भी वेरी वेरी आईएमपी है, तो इसको भी याद करके जाइएगा।
अनावृतीय बीजीय पौधों के दो लक्षण यहाँ पर बताना है, तो इस क्वेश्चन को याद करके जाइएगा। डीएनए और आरएनए में कोई दो अंतर लिखना है तो very very most IMP question है, very very most IMP है, तो इसको भी याद करके जाइएगा। शैवालों के दो प्रमुख लक्षण यहाँ पर पूछे गए हैं, तो शैवालों के दो प्रमुख लक्षण यहाँ पर देख लीजिएगा। अगला है कि किन्हीं दो प्रकार संश्लेषी वर्णकों के नाम यहाँ पर लिखना है, तो वो भी आप इस तरीके से देख सकते हैं इस क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है कि ऑक्सी श्वसन को स्पष्ट कीजिए, ऑक्सी श्वसन को स्पष्ट कीजिए, तो इस क्वेश्चन को भी याद करिएगा बच्चों, ठीक है। और देखिए ऑक्सी श्वसन को स्पष्ट कीजिए, यानी कि अंतर भी आप इसका याद कर लीजिएगा, ऑक्सी और अनॉक्सी, ऑक्सी और श्वसन में अंतर। केंद्रक के यहाँ पर दो कार्य पूछे हैं तो आपको दो कार्य यहाँ पर याद करना है। लसिका के भी यहाँ पर दो कार्य पूछे हैं तो यहाँ पर दो कार्य याद कर लीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आईएमपी क्वेश्चन है, जितने भी बता रहा हूँ एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। अतः श्वसन एवं निश्वासन में कोई तीन अंतर लिखना है, तो इस तरीके से इन क्वेश्चनों को याद करिएगा। अब बताता हूँ कि कौन-कौन से क्वेश्चन और आपको याद करना है ऑब्जेक्टिव में, और वैसे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो, जो आपके लिए एग्जाम में आ सकते हैं। देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन आपको याद करना है, वो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, आप लोग देख लीजिएगा। मैं आपको थोड़ा सा जूम करके बता देता हूँ ताकि आपको सही दिखे कि वायरस, ये आपको ऑब्जेक्टिव में आएगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। वायरस मुख्यतः बने होते हैं, तो किससे बने होते हैं? मुख्यतः बने होते हैं। ये क्वेश्चन से याद करिएगा, मुख्यतः बने होते हैं। देखिए आपके सामने ऑप्शन इस तरीके से आएगा, पहला हो सकता है यहाँ पर प्रोटीन, ठीक है, और दूसरा हो सकता है आप लोगों का जल, और तीसरा हो सकता है आपका देखिए सा, यानी कि न्यूक्लियो, न्यूक्लियो प्रोटीन, न्यूक्लियोप्रोटीन, और यहाँ पर आपका लास्ट वाला हो सकता है दा वाला, कौन सा हो सकता है दा वाला? ये हो सकता है आपका न्यूक्लिक अम्ल, न्यूक्लिक अम्ल। इस क्वेश्चन को याद करके जाइएगा, ठीक है। जितने क्वेश्चन लिख रहा हूँ यहाँ पर उनको तो अच्छी तरीके से याद करना ही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप याद करिएगा, रिक्त स्थान में मैं आपको बताता हूँ कि प्रोटीन के श्वसन गुणांक का मान होता है। वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी है, इस क्वेश्चन को बच्चों याद करके जाइएगा कि क्वेश्चंस है कि प्रोटीन के श्वसन गुणांक का मान है। तो इस क्वेश्चन को याद करिएगा, ठीक है। जितने क्वेश्चन बता रहा हूँ एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, अगर छोड़ोगे ना फिर बाद में कहोगे कि यही क्वेश्चन आया था। और यहाँ पर एक आपको हीमोग्लोबिन तत्व पूछा जा सकता है कि हीमोग्लोबिन तत्व, देखिए इस तरीके से क्वेश्चन पूछे कि कौन सा तत्व हीमोग्लोबिन में होता है, हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है, ये आपसे पूछा जा सकता है। हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है, हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है, कौन सा तत्व पाया जाता है। तो देखिए क्या हीमोग्लोबिन में आपको पता है कि आपसे आपके सामने ऑप्शन होंगे, एक आपका एफ ई होगा, दूसरा आपका एम जी होगा, तीसरा आपका एन ए होगा और चौथा आपका यहाँ पर देखिएगा, चौथा आपका क्या हो जाएगा, चौथा आपका हो जाएगा यहाँ पर सी यू. तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को भी करिएगा। अगला क्वेश्चन याद करना है कि विश्व में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला एंजाइम कौन सा है। तो विश्व में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला एंजाइम कौन सा है ये आपको बताना है। तो देखिएगा यहाँ पर आप लोग एक बार कि अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। विश्व में पाए जाने वाला, विश्व में, विश्व में सबसे अधिक, सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला, पाया जाने वाला एंजाइम खाली स्थान है। इस क्वेश्चन को याद करिएगा, ठीक है। बाकी यहाँ तक ठीक है। एक और आपको याद करना है, वो है आपका कि देखिएगा क्रॉज संरचना इम्पोर्टेंट है। क्रॉज संरचना, क्रॉज रचना यानी क्रॉज रचना किन पौधों में पाई जाती है, ये देखिएगा, पौधों में पाई जाती है, पाई जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से इन क्वेश्चनों को याद करिएगा। और देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको और नेक्स्ट वीडियो में कुछ क्वेश्चंस बताऊंगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए गए हैं कि स्टार्च का बहुलक है, ये आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा। आपको यहाँ पर एटीपी की खोज किसने की, ये सारे क्वेश्चंस आपको याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में जो भी क्वेश्चन बताएं वो मैं आपको बता दूंगा। अब बात करते हैं कि आपको पीडीएफ कैसे मिलेगी। तो पीडीएफ के लिए थोड़ा सा आपको इंतजार करना पड़ेगा। क्या मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा, उस प्रोसेस के माध्यम से आप यहाँ पर उस पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए पीडीएफ को बता देते हैं किस तरीके से डाउनलोड करना है। सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। अब बात करते हैं पीडीएफ किस तरीके से डाउनलोड करना है। तो देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ, आपको उसी तरीके से डाउनलोड करना है। सबसे पहले गूगल पर आ जाना है, वहाँ पर आपको सर्च करना है। देखिएगा आपको जूम करके बता दिया मैंने, Class 11th biology trimasik paper 2023, last में आपको SK TEACH लिखना है। जैसे ही आप SK TEACH करोगे और सर्च पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखिएगा, आप यहाँ पर देखिए class eleventh, eleventh biology trimasik paper, तो इसी पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिएगा आपको कुछ इस तरीके से ये पेज देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको important question, previous year question paper सारा कुछ यहाँ पर दिया गया है। एक एक क्वेश्चन आपको याद करना होगा यहाँ का। अगर एक भी क्वेश्चन छोड़ते हैं तो बाद में कहेंगे कि हाँ। देखिए जैसे ही अब ये वीडियो समाप्त होगी उसके बाद यहाँ पर एक पीडीएफ यहाँ पर डाल दी जाएगी, उससे आप डाउनलोड कर लीजिएगा पीडीएफ को, ठीक है। तो पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल को भी डाउन वो लॉगिन ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि हम वहाँ पर एमसीक्यू क्वेश्चन आपके लिए देते रहते हैं। तो इस तरीके से आप अगर आप और भी सब्जेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको इस थ्री डॉट पर आना है। थ्री डॉट पर आने के बाद आपको लिख रहा है Trimasik Paper 23-24, यहाँ पर लाइट में आपको ये दिख रहा है, इस बॉक्स पर क्लिक करना है। जैसे ही तो और कर, कर क्लिक करोगे तो और ऑप्शन देखने को मिलेंगे, नाइन्थ का, इलेवेंथ का और टेंथ का। तो आपको इलेवेंथ का करना है तो इलेवेंथ पर क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए अभी इंग्लिश का पेपर आपका हो रहा था, तो इस वजह से यहाँ पर इंग्लिश का आर्टिकल देखने को मिल रहा है। तो जैसे ही आपका बायोलॉजी का अभी होगा, जस्ट अब वीडियो जैसी अपलोड होगी वो आप, आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रेड बटन दिख रहा होगा आपको, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर नहीं किया तो शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।